वही राजस्तान के कोटा से खबर है जहां कैथून ठाने के ताथेड चौकीक शेत्र के समीप एक खड़ी बस को टैंकर ने पीछे से एक टक्कर मार दी बस में करीब 40 लोग सवार थे हाथसे में 15 से जादा लोगों को चोटे आई हैं उन्हें उपचार के लिए कोटा MBS अस्पिताल में भरती भी करवाया गया है गनीमत यह रही की हाथसे में कोई हताहत नहीं हुआ और कोई जनहानी नहीं हुई ताथेड के पास एक लोग परिवहन की बस खड़ी हुई थी जिसे पीछे से टैंकर ने टक्कर मार दी थी बता दे घटना के बाद चॉलक टैंकर को मौके पर छोड़ कर फरार हो गया जानकारी मिलने पर मौके पर पहुची कैथून ठाना पुलिस ने घायलों को तुरंट MBS अस्पिताल कोटा पहुचाया